स्टार्ट है दोस्तों आज मैं आपको M.I.C.L. का ready to move OC के साथ जो अभी इन्होंने deliver किया है और position दे रहे हैं 2BHK का property में दिखा रहा हूं इस video में कि किस type का है जो सबसे बड़ा flat है और सबसे best flat है वो मैं आपको दिखा रहा हूं इसमें कई type का है 1BHK भी है 1.5B है 2BHK भी है अभी जो मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूं यह 2BHK का है higher floor से आप देख लें फिर purchase करने के लिए phone करें यह flat भी बेचना है और भी करीवन 10-12 flat हमारे पास sale के लिए है जो बेचना है तो फिलाल मैं आपको एक flat दिखा रहा हूं यह देखें उसके बाद फिर next flat के लिए बात करते हैं आई यह मैं दिखाता हूं आपको यह इसका starting से entry है और space काफी बढ़िया और उपर से आप view देखें न तो आपको पूरा का पूरा national park का view मिलता है साथ साथ दैसर साइड का आपको view मिलता है नए बिल्लिंग में अभी देखें तो बालकनी आपको नहीं मिलता है यहां तो यह उन्हें चार से पांच पिट का बड़ा बालकनी दिया हुआ है और यह डीवी का जो अंडर कंस्रक्शन प्रजेक्ट अटका हुआ है प्लस यहां से आपको पूरा का पूरा नैशनल पार्क का वियू मिलता है और मुंबई के साइड का सिटी वियू मिलता है आपको यह पीछे आप सिंगापूर इंटरनेशनल स्कूल दिखा रहा हुँ हूँ अब यह मैं विंडो के साइड से आपको MICL का जो 2DHK का डाइनिंग एरिया है वो आप देख लें अब यह मैं लेके चलता हूँ अंदर साइड जो डाइनिंग से आप आगे बढ़ते हैं तो आपको राइट हैंड साइड पर किचन मिल जाता है के अपर केविनेट्स लोर केविनेट्स मॉडूर किचन ये सब करके आपको दे रहे हैं इसमौन आपको मॉडूर किचन का काम करने की ज़रूत नहीं पड़ेगा और यह इसका बालकनी है किचन में भी एक प्रॉपर बालकनी नोंने दिया है ताकि आप यहां पर वासिंग मशीन ऑपरेट कर सकें और वैसे तो आप पी चॉइस है आपके पास कई अप्शन से कहीं भी रख सकते हैं लेकिन ज्यादा तर किचन में आप देख सकते हैं यहां इ आगे बढ़ते हैं तो आपको लेफ्टन साइड पर इसका वास्रूम मिल जाता है यह इसका वास्रूम में भी कंप्लीट यह आपको ब्रैंडेट सारे से सिरीज है प्लंबिंग का जो उने यूज किया है बहुत ही ब्यूटुफल तरीके से काम किया है यहां पर कुछ काम कर देगी आप सिर्फ फरनीचर बना के बेडरूम में और हॉल में सिफ्ट हो सकते हैं सिविल वर्क में सब कुछ आपको एक कंप्लीट बना के दे रहे हैं और एक क्लास वराइटी है सारे देखें वेटिफाइट टाइल से इटालियन मारवल में काम किया है इन्होंने यह पहल और यहां से आपको नैशनल पार्क का व्यू मिल रहा है बहुत ही कुपशुरत इसमें चज्जा भी दिया हुआ है ताकि आप वहां पर एसी का आउट्डॉर बगरा रखें वैसे तो आपको बता दें बिल्डर दोनों बेडरूम में हॉल में तीन एसी लगा के दे रहे हैं किचन में मौडूलर किचन करके दे रहे हैं और आपर केविनेट्स बना के दे रहे हैं आपको यह मास्टर बेडरूम का व्यूं है। यह जो मैं दिखा रहा हूँ नहीं यह एक्सवल फ्लाइट है 28 फ्लोर पर आपको दिखा रहा हूँ जो सेल करना है इस तरह से करीबन 12-13 फ्लाइट आया है है हमारे पास सेल करने के लिए यह बैक साइड में आउड़ोर रखा हुआ है एसी का यह जगर भी यूटिलाइज करने को आपको मिल रहा है अभी आपको कॉमन बेडरूम दिखाता हूँ कॉमन बेडरूम इन दे सेंस उसमें अटेच्ट वास्रूम नहीं रहेगा यह पूरा का पूरा पैसेज एरिया है अभी मैंने आपको यह राइट हैंड साइड वाला मास्टर बेडरूम दिखाया अभी मैं आपको इसका कॉमन बेडरूम दिखाता हूँ कॉमन बेडरूम का भी इस पेस आप देख सकते हैं कि कि इतना बढ़िया इन्होंने बनाया है इसका वाडरोप का इसके इसमें भी इनोंने दिया है और इसी लगा की यह देई रहे हैं यहां से आप बैक साइड का वियू देखें तो पूरा का पूरा आपको हिल वियू नाशनल पार्क का वियू आ जाता है सिंगापूर इंटरनेशनल स्कूल आ जाता है और यहीं बैक साइड आपको यहां इनका C और D बन रहा है E और F वो भी आपको देखने को मिलता है यह मैं विंडो के साइड से पूरे वेडरूम का व्यू दिखा रहा हूँ इसमें 1BHK, 1.5BHK, 2.5BHK और 2.5BHK इसमें 3-4 वराइटीस में है सभी वराइटीस में फ्लाट हमारे पास सेल करनी के लिए है आपको मैं यह फ्लाट दिखाने का रिजन यह है कि कंस्ट्रक्शन कॉलिटी आपको समझ में आ जाए कि क्या कॉलिटी नोंने पब्लिक को डिलिवर किया है यह आपको एक बार प्रापर पता चल जाए अभी पैसेज आप देख लें पैसेज मनें दिया है हाई स्पीड लिफ्ट दिया है वैसे भी M.I.C.L. एक पचास साल पुराना कॉंट्रक्टर है जो इसको डेवलप कर रहे हैं नॉलेज तो इनको है ही यहीं काम करने का और कई ब्राप अर्केटेक्ट और कॉंट्रक्टर्स इनके साथ काम करते हैं इस प्रोजेक्ट में भी सारे Scripture जो Rs. क्लास जो कऌंट्रक्टर और अर्केटेकर अहरे हैं उनने काम किया हैय इसमें तो फिलाल तुम्हें इतना दिखाया आपको आपको और कुछ आगे बताता हूँ और pricing, configuration, detail ये सब में description में डाल दूँगा अलग-अलग size का तो वहाँ से आप देखके हमें call करें हमारा number भी आपको description में मिल जाएगा दोस्तों मिलता हूँ दोस्तों next video में मिलता हूँ मैं अभी फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही friends